कोरोना महामारी से जहां पूरा विश्व एक जंग लड़ रहा है, वहीं अब ऐसी खबर भी सामने आई है कि एक कोरोना से भी ज़्यादा खतरनाक tiranga virus भारत में एंट्री ले चुका है। इस तिरंगा वायरस को कोरोना वायरस से भी खतरनाक बताया जा रहा है। ऐसा हम नहीं कह रहे, इस बात को लेकर सोशल मीडिया पर एक मैसेज है जो बड़ा वायरल हो रहा है। वायरल मैसेज है जिसमें दावा किया जा रहा है कि महाराष्ट्र में टमाटरों में कोरोना वायरस का असर देखने को मिल रहा है। इस मैसेज में वायरस को तिरंगा वायरस का नाम दिया गया है। सोशल मीडिया पर एक मैसेज वायरल हो रहा है जिसमें दावा किया जा रहा है कि महाराष्ट्र में टमाटरों में कोरोना वायरस का असर देखने को मिल रहा है। इस मैसेज में वायरस को तिरंगा वायरस का नाम दिया गया है और पोस्ट किया गया है कि बदनसीबी की पराकाष्ठा महाराष्ट्र में तिरंगा नामक वायरस पांव पसार रहा है। महाराष्ट्र में एक तरफ कोरोना वायरस संक्रमण थमने का नाम नहीं ले रहा, वहीं अब तिरंगा नामक वायरस ने राज्य में दस्तक दे दी है। महाराष्ट्र के किसान कोरोना वायरस के साथ साथ अब टमाटर की फसल में वायरस घुसने से परेशान हैं। यहाँ के किसानों ने इसे तिरंगा वायरस नाम दिया है और मिली जानकारी के मुताबिक हजारों एकड़ की जमीन पर तिरंगा वायरस की चपेट में टमाटर आ गए हैं। आशंका जताई जा रही है कि गलती से तिरंगा वायरस की चपेट में आया टमाटर किसी ने खाया तो ये कोरोना से ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। हालांकि इस वायरस पर अभी जांच चल रही है, किसी भी प्रकार की सरकारी प्रतिक्रिया अभी तक महाराष्ट्र सरकार की तरफ से नहीं आई है। लेकिन जब से ये खबर फैली है, लोगों ने टमाटर खाना और खरीदना दोनों बंद कर दिया है। सोशल मीडिया पर इस वायरस को लेकर और भी कई सारी अफवाह फैलाई जा रही है, जिसके मुताबिक ये वायरस बहुत खतरनाक है, लेकिन हम पहले से ही एक वायरस के प्रकोप से जूझ रहे हैं। ऐसे में किसी और वायरस की बात पर विश्वास कर लेना समझ से परे होगा। आपको बता दें कि महाराष्ट्र के अहमदनगर, पुणे और नासिक में पिछले 10 दिनों में 60% से ज़्यादा फसल बर्बाद हो चुकी है। खेत से तोड़े जाने के बाद कुछ घंटों में टमाटर का रंग काला पड़ जाता है और आशंका ये जताई जा रही है कि ये स्वास्थ्य के लिए खतरनाक हो सकता है। इसको लेकर एक रिपोर्ट सामने आ रही है और रिपोर्ट में इस वायरस को तिरंगा नाम दिया गया है, लेकिन आपको बता दें कि इसमें कहीं भी कोरोना वायरस से कोई जुड़ाव नहीं बताया गया। टमाटर में चल रहे इस वायरस के प्रकोप के कारण टमाटर की बिक्री मुश्किल हो गई है और किसानों को काफ़ी नुकसान भी हो रहा है। इस वायरस को लेकर और भी कई जगह पर कई रिपोर्ट सामने आई, लेकिन किसी भी रिपोर्ट में कोरोना वायरस को लेकर कोई बात नहीं कही गई। हाँ, कोई वायरस है जो टमाटर की फसल को नुकसान पहुंचा रहा है, लेकिन इसका कोरोना से कोई लेना देना नहीं है। इसलिए इस तरह की बातों पर विश्वास ना करें, पहले सत्य तक जाएं, फिर ही आगे बढ़ें।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.